आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमारा सवाल क्या दिया गया है कि तालाब के किनारे खड़े, ठीक है, तालाब के किनारे खड़े एक व्यक्ति का को ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर देखने पर एक मछली दो मीटर नीचे दिखाई देती है। यदि पानी का अपवर्तनांक एक दशमलव तीन तीन हो तो मछली को वास्तविक गहराई क्या होगी? ठीक है, तो मछली की वास्तविक गहराई हमसे पूछ रहा है। तो हम इसको क्या करेंगे, एक चित्र की मदद से समझते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हमने क्या दिखाया है कि ये वास्तविक गहराई है, ठीक है, और ये आभासी गहराई है। यहाँ से मछली को जब हम लोग देखते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर मनुष्य उसको ऊपर ऊर्ध्वाधर तल से इसको देख रहा है, ठीक है, कह रहा है ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर देख रहा है, तो ये वास्तविक गहराई है मछली की, ठीक है, और ये आभासी गहराई है। तो हम लोग जानते हैं कि जिस माध्यम में हमारी वस्तु होती है उसका जो अपवर्तनांक होता है, अगर हम उसे एन से प्रदर्शित करें, ठीक है, ये किसका अपवर्तनांक होगा, जल का, किसके सापेक्ष, वायु के सापेक्ष। तो इसका जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, वास्तविक गहराई, ठीक है, क्या होता है, वास्तविक गहराई, जो भी वस्तु है, यहाँ पर क्या मछली है तो मछली की वास्तविक गहराई, ठीक है, बटे मछली की आभासी गहराई, जितनी उसको प्रतीत हो रही है, ठीक है। यहाँ पर इन दोनों का अनुपात अगर हम लगा देते हैं तो उस माध्यम का क्या आ जाता है, उस माध्यम का हमारा अपवर्तनांक आ जाता है, ठीक है। तो हम लोग देख लेते हैं कि हमें क्या क्या दिया गया। हमें दिया गया है कि ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर देखने पर मछली दो मीटर नीचे दिखाई देती है। तो दिखाई देने का मतलब क्या है कि हमको आभासी गहराई दी गई है, ठीक है। आभासी गहराई कितनी दी गई है, आभासी गहराई हमें दी गई है दो मीटर, ठीक है। कह रहा पानी का अपवर्तनांक एक दशमलव तीन तीन है, यानी कि एन बराबर कितना है, एक दशमलव तीन तीन। कह रहा मछली की वास्तविक गहराई ज्ञात कीजिए, यानी कि हमको ये वैल्यू ज्ञात करनी। तो इस समीकरण में हम लोग रख देते हैं, ठीक है। तो एक दशमलव तीन तीन बराबर वास्तविक गहराई को हम लोग डी मान ले रहे हैं, ठीक है। आभासी गहराई, आभासी गहराई कितनी दी गई है, दो मीटर दी गई है। तो वास्तविक गहराई जो होगी वो क्या आ जाएगी, डी बराबर आ जाएगी एक दशमलव तीन तीन गुणे दो, ठीक है, मीटर में, ठीक है। तो डी बराबर यहाँ से क्या आ जाएगा? दो दशमलव छः छः मीटर, ठीक है, क्योंकि ये भी हमें मीटर में दी गई थी तो हमारा जो आंसर आएगा वो भी क्या आएगा? मीटर में। यानी कि जो मछली होगी उसकी वास्तविक गहराई कितनी होगी? दो दशमलव छः छः मीटर नीचे होगी। यही हमारे प्रश्न का उत्तर है। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।